जैसे मैं आपको सी बक्थोन का उदान देता हूँ, आप सभी सी बक्थोन के बारे में जानते होंगे, लदाग शेत्रे में पाए जाने वाला ये प्लांट माइनस 40 से प्लास 40 डिक सेंट्रिगेड में कठोरतम ताप्मान को सहर करने की ताकत रखता है, चाहे जितना सूखा हो ये अपने आप फलता फूलता है, इसके आउशदिये गुणों का जिक्र आठवी सदी में लिखे गए तिब्बती साहिते में भी मिलता है, देश और विदेश के कई आधुनिक रिसर्स संस्तानों ने इस सी बक्थोन को बहुत ही मुल्यवान माना है, ब्लड प्रिशर की सम हो, बुखार हो, टूमर हो, स्टोन हो, अलसर हो, या फिर सर्दी खासी हो, सी बक्थोन से बनी अनेक तरह की दवाईयां इन में लाब देती है, एक स्टडी के मुताबिक, दुनिया में उपलब्द, सी बक्थोन में पूरी मानव जाती की विटामिन सी की जरूत अकेले ही प अल्यू एडिशन ने तस्वीर बदल दी है, सी बक्थोन का उस्तेमाल अब हर्बल्टी में जैम, प्रोटेक्टिव ऐल, प्रोटेक्टिव कीम और हेल्थ डिंक में भी बहुत बड़ी मात्रा में हो रहा है, बहुत उंचे पाड़ों पर तहनात, सुरक्षा बलके जवानों के लिए ये बहुत उप्योगी हो रहा है, सी बक्थोन से कही तरह के एंटी ऑक्सिदेंट प्रोटक्ट बनाए जा रहा है, आज इस मंच पर मैं उदान इसलिए दे रहा हूं, ये बात इसलिए भी कह रहा हूं, क्योंकि भविश्मे देश के जिस भी हिस्से को आप अपना क कर सकते हैं